नमस्कार दोस्तों, क्या आपका बच्चा भी दुबला पतला है? आपके बच्चे का भी वज़न नहीं बढ़ रहा है? आप बहुत कोशिश करते हैं, बहुत खिलाते पिलाते भी हैं, लेकिन उसका वज़न बिल्कुल नहीं बढ़ रहा है। इस बात को लेकर आप अक्सर चिंता में रहते हैं। क्या आप जानते हैं कि बच्चे का वज़न जो है प्राकृतिक तौर पे भी बढ़ाया जा सकता है? अगर आपको ये तरीके नहीं मालूम है तो ये वीडियो आपके लिए है, इसको अंत तक ज़रूर देखिएगा। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को छोड़ने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और एक लाइक एक कमेंट अगर आपके पास समय हो तो ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल MedTalk Review में, जहां आपको स्वास्थ्य और दवाओं से संबंधित जानकारी दी जाती है। और आज हम बात करेंगे कि बच्चे का वज़न जो है प्राकृतिक तौर पर कैसे बढ़ाया जाए। आपके ही किचन में बहुत सारे चीज़ें ऐसी हैं जो आपके बच्चे का वज़न बढ़ाने में आपकी मदद कर सकती है, लेकिन आपको नहीं पता कि कब कौन सी चीज़ देनी चाहिए जिसकी वजह से जो है बच्चा खाए पिए भी और तंदुरुस्त भी दिखे और बीमार भी कम पड़े। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। आइए तो सबसे पहले उन कारणों को जानते हैं जिसकी वजह से हो सकता है कि आपके बच्चे का वज़न कम हो। सबसे पहला है पोषक तत्वों की कमी। आपके बच्चे के भोजन में पोषक तत्वों की कमी हो सकती है, क्योंकि हो सकता है कि वो बाहर का खाना ज़्यादा खाए, फास्ट फूड वगैरह ज़्यादा ले और घर का खाना जो आप अच्छे तरीके से पकाते हैं बनाते हैं वो नहीं खाता। उसका पेट तो बाहर के खाने से ही भर चुका होता है, तो आप उसको क्या ही दोगे। तो सबसे पहले जो है आपको पोषक तत्व वाले भोजन उसको देने चाहिए और बाहर के जो भी फास्ट फूड वगैरह है उसमें कटौती करना चाहिए और हो सके तो उसको बंद ही कर देना चाहिए, क्योंकि बाहर के जो फास्ट फूड होते हैं उसमें एडिटिव कलर्स वगैरह होते हैं, बहुत सारे केमिकल्स होते हैं, कई तरह के प्रिजर्वेटिव्स होते हैं, वो कहीं ना कहीं शरीर को नुकसान ज़रूर पहुंचाएंगे। दूसरा कारण हो सकता है मेटाबॉलिक विकार, यानी कि आपका बच्चा जो खाता पीता है, खाता पीता अच्छा है, आप सब कुछ देते हैं, फल फ्रूट वगैरह सब कुछ खाता है, लेकिन उसको लगती नहीं है। इसका मतलब ये है कि वो जो खाता है वो उसके शरीर को लगता नहीं है, क्योंकि उसकी मेटाबॉलिज्म जो है वो गड़बड़ है। तो यहाँ पर जो है उसको सुधार करने की ज़रूरत है। इसके लिए आप किसी डॉक्टर की परामर्श भी ले सकते हैं। कई बार देखा गया है कि बच्चे का वज़न जो है बहुत कोशिश करने के बाद भी नहीं बढ़ते, क्योंकि जन्म से ही उसका वज़न कम होता है। तो ये कुछ एक प्रॉब्लम्स होती है फैमिली हिस्ट्री में कि बच्चों का वज़न जो है नहीं बढ़ता शुरुआत में, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता है सारी चीज़ें कंट्रोल में आ जाती है और फिर बच्चे का वज़न जो है बढ़ सकता है। अगला जो कारण है वो है बार बार बीमार होना। क्या आपका बच्चा बार बार बीमार होता है? तो सबसे पहले ज़रूरी है उसके खान पान पर नज़र रखना, उसके पोषक तत्वों की कमी नहीं होने देना और बीमार क्यों हो रहा है उस पर भी नज़र रखना। किन कारणों की वजह से, किन आदतों की वजह से जो है वो बार बार बीमार हो जाता है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप किसी डॉक्टर से जाकर मिल सकते हैं, खासकर शिशु रोग विशेषज्ञ से जाकर मिलिए, वो आपकी परेशानी का समाधान कर सकते हैं। अगला जो कारण है वो है खाने की आदतें। या तो आपका बच्चा समय पर खाना नहीं खाता, बहुत कम खाता है, या बिल्कुल ही नहीं खाना चाहता है। पहले बच्चे में कमी को तलाशिए, फिर उसका सॉल्यूशन जो है आप आसानी से ढूंढ सकते हैं। अब जानते हैं कि आपके किचन में ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपके बच्चे का वजन बढ़ाने में आपकी मदद कर सकती है। तो सबसे पहला है दूध और दूध से बने पदार्थ, जिसमें आती है दही, घी, लस्सी, पनीर। तो ये सारी चीज़ें जो है आप उसके खाने में ज़रूर शामिल कीजिए, क्योंकि इससे जो है प्रोटीन की मात्रा बढ़ेगी। दही से जो है उसके पेट का सिस्टम सही होगा, उसमें अच्छे बैक्टीरिया डेवलप होंगे। जब अच्छी बैक्टीरिया डेवलप होगी तो उसका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होगा और साथ में जो भी वो खाएगा पिएगा अच्छे से पचा पाएगा और वो शरीर में एब्जॉर्ब भी होंगे, तो वो उसका वज़न धीरे धीरे बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। अगला है ड्राई फ्रूट। तो हर किचन में किशमिश, काजू, बादाम कुछ भी ड्राई फ्रूट हो सकता है, तो आप उसके खाने में थोड़ा थोड़ा करके ही किसी भी रूप में जो है मिक्स करके दे सकते हैं। अगला जो पदार्थ आपके किचन में मिल सकता है वो है फल। फलों में सबसे बढ़िया है केला। पके हुए केले जो है बच्चे के वज़न बढ़ाने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं। इसके अलावा सेब, संतरा, मौसम्बी जो भी आप उसको देना चाहें उसके पोषक तत्वों की भरपाई ही करेगा। यदि आपके किचन में नॉनवेज बनता है तो आप उसको खाने में नॉनवेज भी दे सकते हैं, जिसमें अंडा, मांस, मछली वगैरह आप उसको दे सकते हैं। तो ये भी कहीं ना कहीं प्रोटीन की कमी को पूरा करेगा और, और बिना प्रोटीन के वजन बढ़ाना बहुत ही मुश्किल काम है। अगली जो चीज़ आपके किचन में मिल सकती है वो है स्वस्थ वसा, जिसमें आती है घी। वजन बढ़ाने में कुछ दवाइयाँ मददगार साबित हो सकती है, लेकिन आप इन दवाइयों को जो है खुद देने की चेष्टा ना करें, पहले डॉक्टर की सलाह लीजिए, जब वो कहे तभी आप इन दवाइयों को दीजिएगा। तो पहली जो चीज़ है वो है विटामिन और मिनरल्स की सप्लीमेंट। किसी भी अच्छी क्वालिटी के विटामिन और मिनरल्स की जो टॉनिक वगैरह आती है वो आप उनको दे सकते हैं, लेकिन उसकी डोज डॉक्टर के कहे अनुसार ही दीजिएगा। अगर बच्चे को भूख ही नहीं लगती तो उसको एपेटाइट स्टिमुलेंट देने की आवश्यकता है, यानी कि भूख लगने वाली दवाइयाँ उसको देनी पड़ सकती है। किसी भी दवाई को जो है बिना डॉक्टर के परामर्श के देने से नुकसान हो सकता है। और यदि आपका बच्चा बार बार बीमार हो रहा है तो हो सकता है उसको विटामिन की कमी हो या फिर उसके शरीर में खून की कमी हो। यदि लगता है कि खून की कमी है तो पहले उसकी जाँच करवाइए और तत्पश्चात जो है डॉक्टर के कहे अनुसार कोई भी आयरन टॉनिक आप उनको समय समय पर देते रहिए। इन बातों के अलावा भी आपको ये चार बातें जो मैं बताने वाला हूँ ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इन बातों को भी ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला है नियमित आहार। बच्चे को समय समय पर जो है पर्याप्त मात्रा में उसको भोजन देते रहना चाहिए, तभी उसको खाने की आदत पड़ेगी और वो बाहर की चीज़ें खाना बंद कर देगा। और बच्चे को जो है समय पर रात को या दिन में कभी भी जब उस वो सोना चाहे तो उसको सोने दीजिए, क्योंकि पर्याप्त नींद बच्चे के वजन बढ़ाने में बहुत रोल निभाता है, क्योंकि इससे बच्चे का विकास होता है, मानसिक विकास और शारीरिक विकास। यदि बच्चा पूरे दिन मोबाइल में ही चिपका रहता है तो उसको मोबाइल की लत से छुड़ाने के लिए उसको आउटडोर गेम्स वगैरह खिलाइए, उसको क्रिकेट खेलने ले जाइए, उसको दौड़ाइए, फिजिकल एक्टिविटी बढ़ाइए, क्योंकि फिजिकल एक्टिविटी बढ़ेगी तो उसके जो है डाइजेशन, मेटाबॉलिज्म वगैरह सब कुछ इम्प्रूव होगा। जैसे ही डाइजेशन इम्प्रूव होगा, मेटाबॉलिज्म जो है अपने आप इम्प्रूव होने लगेंगे और वो बच्चा हेल्दी होने लगेगा, उसका वजन बढ़ने लगेगा। बच्चे को घर में और स्कूल में दोनों तरफ जो है तनाव फ्री माहौल देने की कोशिश कीजिएगा, उसको बहुत अधिक प्रेशराइज मत कीजिएगा स्टडी के लिए या फिर अन्य चीज़ों के लिए। इससे जो है बच्चे के मन पे बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, जिसकी वजह से वो टेंशन में आ सकता है और टेंशन की वजह से अच्छे अच्छे और बड़े बड़े अपना खाना पीना छोड़ देते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ नेचुरल तरीके और बीच में मैंने आपको डॉक्टर के परामर्श लेने की भी सलाह दी है। तो आप इन तरीकों को आजमा सकते हैं और बच्चे का वज़न बढ़ा सकते हैं। अगर दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो अब आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं उन लोगों के साथ जिनका बच्चा कमज़ोर है, दुबला पतला है और वो भी आपकी तरह परेशान है। फिर मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप हमारे अन्य वीडियोस भी देख सकते हैं। धन्यवाद।